जब साजिशें हादसा कहलाएं और साजिश करने वालों को गद्दी पे बैठाया जाने लगे, जब खून से लथपथ हाथों में इस देश का परचम आ जाए, ये धर्म के नाम पर साजिश है और ये साजिश बहुत गहरी है, तब समझो मजहबो धर्म नहीं, तहजीब लगी है दांव पर। रंगों से भरे इस गुलशन की तकदीर लगी है दांव पर। उठो की हिफाजत वाजिब है तहजीब के इस मैखाने की, उठो की हिफाजत लाजिम है हर जाम की, हर पैमाने की। देश की राजधानी दिल्ली का अमन चैन दांव पर लगा है, इसलिए हमने आज न्यूज़ क्लिक के अपने कार्यक्रम खोज खबर की शुरुआत मशहूर शायर gauhar raza की ताज़ा नज्म की इन कुछ पंक्तियों से की है। देश की राजधानी दिल्ली का दिल सुलग रहा है। एक हफ्ते से भी अधिक समय हो गया हिंसा, मौत और अफवाहों का नंगा नाच चल रहा है। 40 से अधिक निर्दोष भारतीय नागरिक देश की राजधानी में चल रही इस बर्बर हिंसा की भेंट चढ़ चुके हैं। लाशों का निकलना अभी जारी है। हर तरफ एक अफवाह है कि यहाँ से इतनी लाशें मिली हैं, वहाँ पर इस तरह से हिंसा हो रही है। और इसी बीच दिल्ली को बड़े पैमाने पर एक बार फिर जलाने की कोशिश की गई। जी हाँ, 1 मार्च को। ये बात हम कल की कर रहे हैं। जिस तरह से दिल्ली को दोबारा जलाने की साजिश हुई और पूरी तरफ एक ही ढंग से अफवाहों का बोलबाला था, इसकी परतें तो धीरे-धीरे खुलेंगी, लेकिन एक बात बहुत साफ है कि अफवाहों का बाजार जिस तरह से गर्म किया गया, मुस्लिम आबादी में यह अफवाह फैलाई गई कि हिंदू आबादी के लोग आ रहे हैं, हिंदू आबादी बहुल इलाकों में यह अफवाह फैलाई गई कि मुस्लिम यहाँ पर हमला करने वाले हैं, और चंद मिनटों में लोग अपने अपने समुदाय, ध्यान दीजिए, अपने अपने समुदाय को बचाने के लिए सड़कों पर लठ लेकर इकट्ठा होने लग गए। ये बात अपने आप में बेहद चिंताजनक है। जिस समय ये सारी अफवाहें फैलाई जा रही थीं, उस समय मैं shaheen bagh के उस धरना स्थल पर थी। मिनटों में तस्वीर बदल गई। हालांकि shaheen bagh लंबे समय से निशाने पर है और 1 मार्च को हिंदुत्ववादी संगठनों ने ऐलान कर रखा था कि वे उस तरफ मार्च करेंगे, लेकिन सुबह और दोपहर तक लग रहा था कि स्थिति नियंत्रण में है। लेकिन अचानक ही एक अफवाह आती है, कुछ लोग तेज-तेज फोन पे बात करने लगते हैं। हम आपको छोटे से वीडियोस दिखाएंगे, फोटोज भी आपसे शेयर करेंगे कि कैसे तस्वीर बदलती है।
और उस समय जब shaheen bagh से आ, मैं वापस आना शुरू करती हूँ, वहाँ पर मेरे पास द्वारका से फ़ोन आते हैं, करोल बाग से फ़ोन आते हैं, तमाम इलाकों से फ़ोन आते हैं कि यहाँ पर बड़ा दंगा होने जा रहा है। और बिल्कुल एक ही ढंग की बातचीत कि दूसरे समुदाय के लोग हमला करने वाले हैं। एक जो मेरी जानकार महिला हैं, वह फ़ोन करती हैं कि उनका भाई कहीं फंस गया है, वो काम करने गया हुआ है और ये करोल बाग में रहती हैं वो महिला। और वो बताती हैं कि पूरे इलाके में ज़बरदस्त तनाव है, खटाखट दुकानें बंद बंद हो रही हैं और किसी भी समय बड़ा हमला हो सकता है। और उनके समुदाय के लोग, जब मैं कहती हूँ उनके समुदाय के लोग यानी नौजवान पुरुष सड़कों पे जमा हो रहे हैं, लठ लेके जमा हो रहे हैं, जो कुछ भी उनके पास है उसे लेके जमा हो रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ shaheen bagh की जो महिलाएं हैं वे लगातार अपने घरों की तरफ बढ़ना शुरू करती हैं। लड़कों में एक ज़बरदस्त तनाव दिखाई देता है, पुलिस वहाँ से आ जा रही है। ये सब मैं आपके साथ इसलिए शेयर कर रही हूँ क्योंकि हो सकता है अगर आप द्वारका में रहने वाले हों या इस तमाम इलाकों में रहने वाले हों, आपने भी ये सब चीज़ें देखी होंगी। द्वारका में जो मेरी जानकार महिला हैं उन्होंने बताया कि खटाखट 10 मिनट के अंदर दुकानों के शटर डाउन हो गए, वहाँ पर जो संडे मार्केट लगता है वहाँ से लोगों ने सब्जी उठाना शुरू कर दिया और अफरा तफरी यहाँ से वहाँ लोग भाग रहे हैं। सबके पास वही मैसेज पहुँचा हुआ है कि हमला होने वाला है। वहाँ पे लोग बता रहे थे करोल बाग की तरफ कि लोग कह रहे हैं कि यहाँ पे लोग मार्च कर रहे हैं, तलवारें लेकर लोग आए हुए हैं। ये जो सारा माहौल है, यह दिल्ली को जलाने की जो बड़ी साजिश रची जा रही है पर्दे के पीछे से, उसका एक हिस्सा है। इस तरह से दिल्ली जली नहीं, दिल्ली क्यों नहीं जली ये हम और आप बेहतर जानते हैं। सरकारें तो हमारे सामने आ नहीं रही, लेकिन जलाने की जो साजिश रची गई जिसमें तुरंत जो सिविल सोसाइटी है वो एक्टिव हुई, पुलिस का एक सेक्शन एक्टिव हुआ, वीडियो जारी हुए जहां पे पुलिस को ये कहना पड़ा कि अफवाहें हैं, आप इन अफवाहों पे भरोसा नहीं करिए।
सब शांति है, पूरी फोर्स फ्लैग मार्च कर रही है, पूरा थाना अलर्ट है, कोई किसी को चोट नहीं लगी है, ना कोई इंजर्ड है, सब केवल अफवाही हैं। और इन अफवाहों से दूर रहिए और अपना भाईचारा शांति कायम रखिए। ये मेरी आप लोगों से हाथ जोड़ के निवेदन है, मंगोलपुरी में शांति रखिए, शांति रखिए।
लेकिन जो सबसे चिंताजनक बात है कि उन इलाकों में हुआ जहां अभी तक हिंसा नहीं फैली थी, उन इलाकों में इस तरह की नफरत फैलाना कि हमारा समुदाय खतरे में है, दूसरा समुदाय हम पर हमला कर सकता है, और इसके लिए तैयारी में एक राउंड युवकों को उतारना। सारी की सारी सड़कों में उसी तरह के नज़ारे दिखाई दे रहे थे जहां बाइक पर लड़के लठ लेकर जा रहे हैं। वे किसी भी धर्म के हो सकते हैं, लेकिन सबको एक गहरा अविश्वास दूसरे धर्म के प्रति था। लग रहा था कि सिर्फ वही हैं जो रक्षक हो सकते हैं, क्योंकि पुलिस पर किसी को कहीं से भी भरोसा नहीं था और उन्हें लग रहा था कि व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज़ जो खबरें दे रही हैं वे बिल्कुल सही हैं।
कुछ इलाकों के बारे में तो मैं 100 परसेंट गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि अगर वहाँ पर जो जिम्मेदार लोग थे वो सही समय हस्तक्षेप नहीं करते, सीधे खुल के यह नहीं बोलते कि यह अफवाह है, तो कुछ भी हो सकता था। यानी इस सरकार ने दिल्ली को, देश की राजधानी को ज्वालामुखी के मुहाने पर बैठा रखा है। इस भीषण हिंसा, तनाव और अफवाहों के दौर में मैं आपके साथ वे सवाल पूछ रही हूँ जो हम सबको केंद्र की मोदी और Amit shah सरकार से पूछना चाहिए, राज्य की अरविंद केजरीवाल सरकार से पूछना चाहिए। इन दोनों ही सरकारों के पास अपार बहुमत है। दिल्ली को जलते हुए आठ दिन होने को आए हैं। दिल्ली पुलिस सीधे केंद्र सरकार के पास है और उसकी कमान गृह मंत्री Amit shah के पास है। Amit shah के ऊपर सीधे सीधे जिम्मेदारी आती है दिल्ली को बचाने की, सुरक्षित रखने की, हमें आपको सबको महफूज रखने की, जिसमें वे पूरी तरह से नाकाम रहे। लेकिन आप देखिए इस समय हमारे गृह मंत्री क्या कर रहे हैं। क्या आपने किसी ने भी कोई एक ऐसा फोटो देखा, कोई एक ऐसा वीडियो देखा जहां पर गृह मंत्री निकलकर इन इलाकों में जा रहे हों जहां हिंसा हुई हो, जहां वो मुआयना कर रहे हों, जहां वे लोगों से बात कर रहे हों? चालीस से अधिक मौतें हो चुकी हैं, पचास के करीब आंकड़ा पहुंचने पहुंचने को है, लाशें निकल रही हैं, लेकिन गृह मंत्री पूरे सीन से गायब हैं। प्रधानमंत्री वैसे ही चुप हैं ट्वीट करने के बाद। और हमें दिखाई देता है कि यहाँ से जो गृह मंत्री हैं वह कोलकाता जाते हैं, पश्चिम बंगाल में चुनावी अभियान शुरू करते हैं और उनकी रैली में वही नारा लगाया जाता है जो दिल्ली में हिंसा भड़काने के लिए लोग लगा रहे थे, गोली मारो। आप देखिए कि क्या कोइंसिडेंस है कि इस तरफ दिल्ली को जला दिया और उसके बाद गृह मंत्री सीधे पहुंचते हैं कोलकाता, जहां पर चुनाव पश्चिम बंगाल में होने हैं, और चुनावी अभियान में जिस तरह की भाषा का इस्तेमाल करते हैं और उनके साथ जो मंच पे लोग बैठे हैं जिनका वो बड़े तसल्ली से स्वागत करते हैं, वे सारे ऐसे लोग हैं जो भीषण हिंसक भाषा का इस्तेमाल करते रहे हैं। वे वहां से बताने की कोशिश करते हैं, चाहे पश्चिम बंगाल हो या उनका जो उड़ीसा का दौरा हो, वे वहां से बताने की कोशिश करते हैं कि अल्पसंख्यकों को डरने की जरूरत नहीं है, हम आपकी नागरिकता साबित कर देंगे। लेकिन वे भाजपा के अल्पसंख्यक सेल के, सेल के जो उपाध्यक्ष हैं दिल्ली में, bjp माइनॉरिटी सेल के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं अख्तर रजा, उनसे एक शब्द नहीं बोल पाते। आपको हम यहाँ बता दें कि अख्तर रजा का घर बुरी तरह से जला दिया गया और बहुत मुश्किल से वे जान बचाकर भाग पाए। भागीरथी विहार नाला रोड पर सिर्फ अख्तर ही का घर नहीं, बल्कि उनके समेत जितने मुसलमान रहते थे, करीब 18-19 घर थे वहां पर, सारे के सारे घर फूंक दिए गए। और अख्तर ने खुद बताया कि बहुत मुश्किल से जब उन्होंने पुलिस को फोन किया कि दंगाइयों ने घेर लिया है, पुलिस ने कहा हम कुछ नहीं कर सकते, आप भाग सकते हैं तो भाग जाइए। यानी जो bjp के झंडा अपने घर के आगे लगाए हुए मुसलमान हैं, उनके घरों को भी यहाँ पर छोड़ा नहीं गया। इसी इलाके में हम गए, वहाँ पे और लोगों से हमने बातचीत की, लेकिन आप देखिए कि ये जो लोग हैं जो घोषित तौर पे कोशिश कर रहे हैं कि वो bjp के लिए काम कर रहे हैं, इनका भी कहना है कि जब दंगाइयों ने इनके घर को जलाया तब उसी तरह से जय श्री राम का नारा लगा और उनको बचाने के लिए वहाँ के जो स्थानीय लोग हैं वह भी सामने नहीं आए, जबकि सालों साल से अख्तर वहाँ रह रहे हैं। इसी मुस्तफ़ाबाद में जहाँ ये रहते हैं, उस सड़क के उस तरफ इलाके में 50 मंदिर हैं। 50 में से एक मंदिर पर भी पत्थर नहीं चला। हम जब वहां पर गए, वहां 4 मस्जिदें हैं और चारों को बुरी तरह से फूंक दिया गया। हमने बात की मंदिर के पुजारी से, आसपास के लोगों से भी, जिसे आप अभी सुनेंगे। लेकिन यहाँ जो मेरा सवाल है वह सवाल सीधे सीधे Amit shah से है। सवाल यह है कि जब वो मुसलमानों की बात करते हैं, उन्हें आश्वासन दिलाने के लिए पश्चिम बंगाल जाते हैं, तो दिल्ली में जो उनके अधिकारी हैं, जिनके घरों को फूंक दिया गया, जिनकी जान सांसद में आई, उनसे वे बात क्यों नहीं करते?
कोई दिक्कत नहीं हुई हमारे मंदिर में, बहुत सेफ है। रात में जग जग के पहरा देते हैं हमारे भाई साहब, ये भी और भी इनके बड़े भाई साहब हैं। ऐसे कोई अभी भी नहीं ना होने देंगे हम। अपना हमारा सबका प्रयास यही होता है यहाँ पर किसी किसी भी तरह का दंगा फसाद ना, हम अपने मन मुटाव सब शांतिपूर्वक रहते हैं, ऐसे ही रहेंगे। जान मान की बहुत हानि हुई है अपने इस रोड पर। हमारा अरुण मॉडल, जैसे स्कूल में मैं पढ़ा हुआ था, अरुण मॉडल स्कूल बिल्कुल तबाह हो गया है। उसके बाद मस्जिद है, मस्जिद में मदरसा, उसमें भी तबाही हुई। सब में ऐसा नहीं है, सब जगह तबाही हुई और करके चले गए तबाही। बाद में पता लगा जी इसने कर दी, उसने कर दी, ये ऐसा हो जाता है फिर बाद में।
स्कूल क्यों जलाया?
स्कूल ये तो जी दान दंगे फसा बढ़ाने वाले होते हैं, वो दंगा स्कूल में बढ़ा के वो लोगों के दिमाग में मन मुटाव डाल देते हैं कि स्कूल हमने जला दिया, लेकिन वो दो दंगा भड़काने के ये योजनाएं होती हैं लोगों की पुरानी, इनके लिए ऐसा होता है।
आप 30 साल से 30 साल में कभी इस तरह की हिंसा या इस तरह की नफरत देखी आपने?
जी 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 कभी नहीं, ऐसा कुछ नहीं।
मंदिर आपका कब से चल रहा है यहाँ पर?
मंदिर हमारा काफ़ी पुराना है, तीस बत्तीस साल, मतलब यहाँ काफ़ी और भी पहले ज़मीन थी, धीरे धीरे डेवलप होते गया। फिर वो जो लोग थे, अब कुछ लोग थे हिंदू चले गए, लेकिन हमने कि हम यहाँ पे रुके हैं। कुछ हमारे मुस्लिम भाइयों ने कि कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ पे रहो, जब तक रहेंगे तब तक साथ रहेंगे, ऐसे कोई दिक्कत नहीं।
यहाँ एक बहुत बड़ा सवाल आम आदमी पार्टी की सरकार उनके मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से भी है, जो दिल्ली की जनता पूछ रही है। जहां कहीं भी आप जाइए लोग पूछ रहे हैं कि दिल्ली की सरकार कहाँ है। क्या उसने भाजपा और जो ब्रिगेड यहाँ पर दंगा फैला रही है उसके साथ हाथ मिला लिया है? आखिर इतने उसके विधायक हैं, वे विधायक सड़कों पर क्यों नहीं आ रहे हैं? क्यों नहीं राहत सामग्री को जिस तरह से सरकार को बांटना चाहिए था, जिस तरह के शिविर बनाने चाहिए थे, वह काम सिविल सोसाइटी पर क्यों छोड़ दिया गया है? वह काम दिल्ली सरकार का था, दिल्ली सरकार क्यों नहीं कर रही? लेकिन मेरा सवाल सिर्फ राहत सामग्री का नहीं है, मेरा सवाल अरविंद केजरीवाल, आम आदमी पार्टी की सरकार से सीधा सीधा है कि जिस समय आपकी और मेरी दिल्ली जल रही है उस समय आप अपने घर में चुपचाप कैसे बैठ सकते हैं? क्यों नहीं आपके विधायक सड़कों पे उतर के लोगों को बचाने आए? क्यों नहीं अभी तक एक भी पीस मार्च हुआ? दंगा फैलाने वाला kapil mishra पीस मार्च करता है, वहां पे गोली मारो सालों का, का नारा लगता है। दिल्ली के राजीव चौक मेट्रो स्टेशन पर गोली मारने के नारे लगाए जाते हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ हम पाते हैं कि जिन लोगों को अभी दिल्ली के लोगों ने चुनकर भेजा है, वे कहीं से भी किसी भी जगह सड़क पर उतरे दिखाई नहीं देते, ना हिंसा के खिलाफ आवाज़ उठाते हुए, ना ही जो लोग घायल हैं, जो लोग मारे गए हैं, जो लोग मातम में हैं, जो लोग सदमे में हैं, उनके पास बात करने के लिए, राहत पहुंचाने के लिए। आखिर क्यों? इस बारे में हमने बात की harsh mander से, जो एक पीस एक्टिविस्ट हैं और दिल्ली में लगातार सक्रिय हैं पूरी टीम के साथ। आइए सुनते हैं वे क्या कहते हैं इस मुद्दे पर।
केंद्र सरकार की भूमिका के बारे में तो मैं यहाँ बात ही नहीं करूँगा, क्योंकि केंद्र सरकार के ही जो वरिष्ठतम जो नेताएं नेता हैं, उन्होंने ही इस नफ़रत का माहौल को बहुत सुनियोजित तरीके से बढ़ाया और पुलिस ने जानबूझ के इस हिंसा को भड़कने दिया और फैलने दिया और काफ़ी वक्त तक चलने दिया। आ, लेकिन ऐसे वक्त में राज्य सरकार की भी जिम्मेदारियां बहुत बड़ी हैं। राज्य सरकार ये ये तो नहीं कह सकती कि पुलिस हमारे साथ नहीं है इसलिए हम कुछ नहीं कर सकते हैं। ऐसे वक्त में सबसे पहले जिम्मेदारी है कि जो वरिष्ठतम ने, नेता हैं मुख्यमंत्री समेत उनके जो मंत्री हैं, उनके जो एम एल एज़ हैं, वो रात दिन जैसे हिंसा शुरू हुई उनको सड़कों के बीच में खड़ा रहना, लोगों के को बचाने की कोशिश। जवाहरलाल नेहरू ने एक बार कहा था कि अगर कोई दूसरे पे न मज़हब के आधार पे अपना हा, हाथ उठाए तो अंतिम सांस तक मैं उनके खिलाफ लड़ूंगा। आज़ादी के के वक्त जो दंगे हुए थे, लोग बताते हैं कि नेहरू जी खुद बीच में भीड़ों में घुस के लोगों को अलग करना, यही लीडरशिप का सबसे बड़ा एक दायित्व है ऐसे वक्त पे।
ये सारे सवाल जो दिल्ली से उठ रहे हैं वे सिर्फ दिल्ली की परिधि तक ही सीमित नहीं हैं। ये सवाल राष्ट्रीय राजनीति के हैं। यह सवाल नफरत की राजनीति के खिलाफ उठने वाली आवाज़ों के हैं। क्या इन आवाज़ों को हम बुलंद कर पाएंगे? जिस तरह से एक दौर में धूमिल की कविता बहुत मशहूर हुई थी, कविता है, एक आदमी रोटी बेलता है, एक आदमी रोटी खाता है, एक तीसरा आदमी भी है जो ना रोटी बेलता है ना रोटी खाता है, वह सिर्फ रोटी से खेलता है। मैं पूछता हूं, यह तीसरा आदमी कौन है? मेरे देश की संसद मौन है। आज उसी तर्ज पर हमें और आपको पूछना होगा, पूछना चाहिए ही। एक आदमी मारा जाता है, एक आदमी मारता है और एक आदमी लाशों से खेलता है। हम पूछते हैं, यह तीसरा आदमी कौन है? देश की संसद और दिल्ली की विधानसभा मौन है। आखिर क्यों और कब तक वह मौन रहेगी? कब तक हम उसे मौन रहने देंगे?